पुस्तो आज के इस वीडियो में हम भारत के कुछ ऐसे गाउं के बारे में बात करने जा रहे हैं जहां करोड़ पती से लेकर बैशलर्स तक काफी मशूर हैं। जब भी बात काउं की आती हैं तो वो सोनी सोनी मिट्टी की खुश्पू, चूले का खाना और हर तरफ हर्याली हमारे दिमाग में घूमने लगती हैं। पर आज हम भारत के जिन गाउं के बारे में बताने जा रहे हैं, उसके बारे में जानकर आप खुद भी हैरान रह जाएंगे। क्योंकि इसकी खासियत ही बड़ी अजीब है। यहां का हर गाउं अलग-अलग कारणों से चर्चा का विशे बना रहता है। हम सबसे पहले करनाटक के मतूर गाउं के चाश्चा करने जा रहे हैं, जो कि शिव मोगा जिले में है। आप दोर पर लोगों को यहां संस्कृत बोलते हुए देखा जा सकता है। यह आपको हैरानी की बाद जरूर लगेगी क्यूंकि करनाटक की आधिकारिक भाशा तो कन्नद है। लेकिन इसके बावजूद भी इस गाउं के लोग संस्कृत भाशा बोलते हैं। अब हम नागालाइंज के एक गाउं लोगवा की बात करने जा रहे हैं। जो मोन जिले में इस्थित है। या इस राज्य का सबसे बड़ा गाउं में से एक माना जाता है। दरसल यहां के लोगों के पास दोहरी नग रिखता है। इस गाउं के मुखिया को राजा या अंक के नाम से लोग जानते हैं। अब हम सबसे चौकाने वाले बिहार के एक गाउं की बात करने जा रहे हैं। जिसका नाम बड़वा कला गाउं है। कहा जाता है कि 2017 तक इस गाउं में शादी हुई ही नहीं थी। यानि कि औविवाहित लोगों से ये गाउं भारा हुआ था। वज़ा सामने पिल्कुल इस पस्ट है कि 2017 से पहले इस गाउं में सडकों का उतना निर्मान नहीं हुआ था। लेकिन जैसे जैसे इसका निर्मान हुआ वहाँ पर शादिया होने लगी। अब हम महारास्ट के सने शिंग्डापुर काउं की चैशा करने जा रहे हैं। कि उन्हें पता है कि शनी देव की महिमा की वज़े से उनके साथ कभी कुछ गलत नहीं होगा। और कभी कोई ऐसा करने के बारे में सोचेगा तो शनी देव उसे हमेशा दंडित करते हैं। अब बारी आती है महारास्ट के हिवडे बाजार गाउं की। कई बार गाउं का नाम सुनकर आपकी मान सकता इस बात पर जरूर टिकी होगी कि गाउं के लोग इतने अमीद नहीं होते हैं जितने शहर के लोग होते हैं। लेकिन यहां पर ये बात गलत साबित हो जाती है। महारास्ट का ये गाउं करोरपतियों के गाउं के नाम से मशूर है जहां आपको 50 से भी जादा करोरपति लोग मिल जाएंगे यही वज़ा है कि इसे भारत के आदर्श गाउं में से एक माना जाता है जहां लोगों के रहने का तरीका बड़ा ही अनुखा है ऐसी और जनकारी के लिए देखते रहें अच्छाजी.com